इस वीडियो में मैं आपको बताऊ हूँए कि जो ठेल स्प्रेंद है जो Board Exam 2020 के लिए आपके Most Important है यानि मैं एक प्रेंद है आपको बताऊ है इस वीडियो में जो आपके इमपोर्ट टैब Board Exam त्विंटी ट्वन्टी में ऑपके शर्बत स्मरूप्ता वाले gap खीटर से थ्योर्म है वह शर्ब मैं आपको सौहल कुरूंगा अब को ये इंपोर्टेटR आपके शिद्द कीजिये कि तरी also a समानतर खिंची गई एक रेखा त्री भुज की सेश दो बुजाओं को परतिशेद करी तो यह दोनों बुजाओं को समान अनुपात में विवाजिते करती है यानि सबसे पहले हमें क्या करना है सबसे पहले हमें एक त्री भुज बनाना है और त्री भुज है A, B, C अब इसकी एक भुजा के समानतर यानि जो एक A, B है इस पर एक बिंदु इस्तित है D और एक है S, C इस पर बिंदु इस्तित है आपका E अब इसकी एक भुजा के समानतर यानि जो भुजा B, C है उसके समांतर एक रेखा खिंची M, N, D, E अब ये दोनों जो एक बुझा के समांतर खिंची गई एक रेखा त्री भुझ की सेस दो बुझाओं को पर्तिचेद करी तो ये त्री भुझ की दो जो सेस बुझाएं हैं A, B और A, C इनको क्या कर रही है प्रतिशेद कर रही है यह आपका प्रपेंडिकुलर है जिसको लंब बोलते हैं यानि जो AB है इस पर प्रपेंडिकुलर क्या है आपका EF है क्या है EF और जो AC है उस पर प्रपेंडिकुलर है DG AC पर प्रपेंडिकुलर क्या है DG तो सबसे पहले हमें किया आपको 3 point लिखने है योगी आपकी exam में ठेल स्पर में आती है तो आपको 3 point लिखना है सबसे पहला point क्या है दिया गया है given that Given that में आपको क्या करना है जो चीज़ें हमें दी गई है theorem के अंदर वो आपको इसके अंदर लिखना है तो इसमें हम क्या लिखेंगे हमें क्या दिया गया एक त्री भूज दिया गया है एक त्री भूज A, B, C हमें दिया गया है इस त्री भूज A, B, C के अंदर हमें क्या दिया गया है जो EF है जो EF है वो perpendicular किस side पर है यानि AB side पर है जो EF perpendicular है वो कि side पर है AB पर और जो DG perpendicular है जो DG perpendicular है वो कि side पर है AC पर ये दो चीजिया हमें लिखनी है आप जो EF है वो क्या है? जो AB है यानि जो AB side है AB जो भुजा है इस पर आपके दो त्री भुजे A, D, E त्री भुज A, D, E और दूसरा त्री भुज क्या है यानि एबी साइड पर आपके दो त्री भुज है A, D, E और दूसरा है D, B, E दूसरा त्री भुज क्या है D, B, E इन दोनों की जो उन्चाई है इन दोनों की उन्चाई क्या है इन दोनों की उंचाई है जो प्रपेंडिगुलर है जो लंब है उसको हम उनचाई बोलते है तो इन दोनों की उनचाई क्या है EF है क्योंकि ये दोनों 3 भुज AB साइड पर है और AB साइड पर प्रपेंडिगुलर क्वार्द है ये और जो दूसरी जो side है A,C यदि हम इस C की बात करें तो इस पर भी आपके दो त्री भूज है A,E,D आप लिख सकते हैं उसको त्री भूज A,E,D और दूसरा त्री भूज क्या है आपका इसके अंदर E,C,D दूसरा त्री भूज क्या है E, C, D इन दोनों की उन्चाई क्या है यानि ये दोनों किस भुजा के किस भुजा परिस्तित है A, C पर A, C पर perpendicular क्या है यानि उन्चाई क्या है D, G तो इन दोनों 3 भुजों की उन्चाई क्या होगी A, E, D और E, C, D इन दोनों की उंचाई क्या होगी आपकी डीजी अब हम इसको प्रूव करते हैं तो दूसरा पुइंट आपको क्या लिखना है दूसरा पुइंट आपको क्या करना है इसके अंदर तो मैं आपको बदा देता हूं दूसरा पुइंट आपको लिखना है इसमें सिध करना है क्य हम लिखेंगे इसको हम लिखेंगे AD upon DB क्या लिखेंगे AD upon DB AD upon DB equal ये है आपका AE और ये आपका है EC तो इसके equal में लिखेंगे हम इसका ratio AE upon EC ये हमें क्या करना है प्रूव करना है तीसरा point आपको क्या लिखना है उपपती तीसरा point क्या लिखना आपको उपपती अब इसके अंदर हमें प्रूव करना है कि यह जो value है वो हमारी I यह जो answer है वो हमारा AD upon DB और A upon ECI तो यह सब हम किसमें करेंगे उपपती के अंदर करेंगे तो सबसे पहले हम AB side लेते हैं और AB side पर आपके दो triangle बने हुए हैं दो त्री भूज बने हुए हैं एक तो है ADE और एक है DBE तो इन दोनों त्री भूजों का छेतरफल निकालते हैं तो सबसे पहले हम त्री भूज AED यानि जो पहला त्री भूज है आपका पहला त्री भूज है ADE A, D, E इसका छेतरफल निकालते हैं तो त्रीबूज का छेतरफल होता है उसका फार्मूला में लिख देता हूँ एक बटे दो आधार भूना उन्चाई यानि 1 बटे 2 बेस इंटू हाइट तो 1 बटे 2 इंटू इसका बेस कितना है यानि इस त्रीबूज के अंदर हम देखें तो A, D, E का जो बेस है आधार है वो A, A, D यानि A, D इसका क्या है आधार और इंटू आइट क्या है इसकी आइट यानि दोनों जो त्रीबूजे A, D, E और D, B, E इन दोनों की उन्चाई क्या है E, F है ये हमारा आगया है A, D, E का छेतरफल और दूसरा त्रीबूज क्या है हमारा A, B, Sight पर D, B, E इसका छेतरफल हम फाइंट करते हैं तो त्रीबूज का जो छेतरफल होता है उसका फार्मूला होता है 1 बटे 2 बेस कितना है इसका D, B बेस कितना है अंदर भी हाइट क्या रखेंगे यह यानि दोनों की हाइट है वो से मैं यहां पर मैंने लिग रखा है उसके बाद में क्या करेंगे यह तो मैंने A, B, Sight पर जो दो आपके ट्राइंगल बने हुए उन दोनों का छेतरफल निकाला है अब क्या करेंगे अब हम जो सेकिंड है आपका वो मैं यहां पर कर देता हूँ यहां पर मैं वो करूँगा बाकी का लास्ट में है न तो इसके अंदर जो A, C, Sight गे दी हम बात करें तो A, C, Sight पर भी आपके दो ट्राइंगल बने हुए है एक तो है A, E, D और एक है आपका E, C, D इन दोनों का छेतर फल फाइंड करते हैं तो सबसे पहले हम 3-B, A, E, D का छेतर फल फाइंड करते हैं तो 3-B, A, E, D का छेतर फल 3-B, o, J6 तर फल होता है उसका फार्मूला तो वन बाटे टू और जो बेस है आपका आधार है वो क्या है A into अब ये दोनों त्रिभुज AC साइड पर है और AC साइड पर perpendicular क्या है आपका DG तो इन दोनों की आइट क्या है जो कि मैंने लिख रहे कि यहां पर त्रिभुज A, E, D और E, C, D इन दोनों की उन्चाई क्या है DG तो आधार है वो A हो गया और जो आइट है उन्चाई है वो क्या है DG यह मैंने यहां पर लिख दिया अब अगला जो ट्रिभुज यह वो आपका है E, C, D तो त्रिभुज E, C, D का छेतरफल E, C, D का छेतरफल यानि दोनों त्रिभुज एक तो है A, E, D और दूसरा है E, C, D तो E, C, D का छेतरफल है उसको हम सॉल करते हैं एक बटे दो अब इसका आधार क्या हो जाएगा E, C, इसका आधार क्या हो जाएगा E, C into उन्चाई यह वो दोनों की सेम है यानि इसकी उन्चाई D, G है तो इसकी उन्चाई भी क्या होगी D, G क्योंकि यह दोनों E, C, Side पर है और E, C, Side पर Prependicular क्या है आपका D, G, जो कि यह आ गया यह आपका E, C, D का 6 तरफल और यह आपका आगया है A, E, D का 6 तरफल जो कि मैंने A, B, Equal, A, C A, B, Equal, A, C यानि A, B, जो Side है उस पर आपके दो ट्रिंगल हैं दो ट्रिंगल क्योंक्यों से हैं एक तो है त्रिभूज A, E, D का 6 तरफल त्रिभूज A, E, D का 6 तरफल अपोन दूसरा क्या है आपका त्रिभूज D, B, E का 6 तरफल अब इसके Equal में रखेंगे हम A, C, Side पर जितने आपके ट्रिंगल बने हुए हैं उन दोनों ट्रिंगल को रखेंगे तो A, C, Side पर आपके दो ट्रिंगल है एक है आपका A, या पर A, D, E है A, D, E का 6 तरफल और ये D, B, E का 6 तरफल ओके और A, C, Side पर आपका A, E, D यानि त्रिभूज A, E, D का 6 तरफल त्रिभूज A, E, D का 6 तरफल अपोन दूसरा ट्रिंगल आपका E, C, D का 6 तरफल जो कि हमने निकाल लिया है त्रिभूज A, D, E का 6 तरफल अब त्रिभूज A, D, E का 6 तरफल कितना है तो जो कि मैंने निकाल रखा है या पर सोल कर रख है वन बटे टू इन्टू एडि गुना इए यां आपका यह है एडि का सितरफल अपॉन डीबी-ए-का-छे-तर-फल कि तरह है वन बटे टू इन्टू डीबी-डीबी-इन्टू-ई-फ जो कि मैंने यहां पर निकाल रखा है इसके इक्वल में है AED का सेतरफल जो यहां पर है 1 बटे 2 गुना A into DG और अपोन ECD का सेतरफल है 1 बटे 2 into EC into DG अब इसको आगे सरल करते हैं तो आगे जैसे ही हम इसको सरल करते हैं तो 1 बटे 2 से 1 बटे 2 cancel हो जाएगा और EF से EF cancel हो जाएगा 1 बटे 2 से 1 बटे 2 cancel हो जाएगा और डीजी से डीजी cancel हो जाएगा अब आगे कितना ω पर हमारा बच गया है a d और अपन नीचे हमारा क्या बच गया है db इसके इक Will जाएगा वह भीन्हीक लिफ्ट सो यह हम आलदया नीचे क्या बच गया है इसी तो यह करें, सेल करें, थेंक यू, थेंक यू सो मुच.